देखिए जो फेला question था, first question था, उसमें दो statement दिये हुए, पुछा गया which statement is correct, कौन से statement correct है, तो पहला statement है indicative planning से लेटेट, यहां दखिएगा indicative planning मतलब नाम से ही पतल चला है, indicate करना, ठीक है, तो इसमें indicative planning का मतलब यह होता है, यहां दखिएगा कि यहां पर सिर्फ बताया जाता है, कि आपको क्या करना है, मतलब for example government है, government सिर्फ instructions देगी कि आप ऐसा ऐसा कर लिजे, बाकि आप कैसे करेंगे, वो आपको freedom रहती है, ठीक है, तो लेकिन government का भी रोल है, क्यों government बता रही है आपको, और even कर कोन रहा है, private player कर रहा है for example, तो देख रहे हैं, government का भी रोल है और private player का भी रोल है, तो ऐसी indicative planning, mixed economy का feature है, ठीक है, और दूसरी type की planning होती है, imperative planning, ठीक है, socialist country में, जहाँ पर government बताती हो, government ही करती है, ठीक है, तो याद अखिएगे, socialist country